हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब then है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉ दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों मैं डॉ दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel FREEDOM FROM HOSPITAL में। दोस्तों अलग-अलग तरीके से मैं आपको एजुकेट करने की कोशिश करता हूं कि आपको अस्पताल कम से कम जाना पड़े या फिर कम से कम दवाई खाना पड़े। आज का जो दोस्तों एपिसोड है वो है कसूरी मेथी के बारे में। मेथी के पत्तों को दोस्तों सुखाकर कसूरी मेथी बनाई जाती है। मेथी का पत्तियां और बीजों का उपयोग गरम मसाले के रूप में तो सबको पता है, मगर इसका जो आयुर्वेदिक उपचार के लिए इस्तेमाल है वो नॉलेज दोस्तों हो सकता है कई लोगों को ना हो। आज का वीडियो उनके लिए बहुत ही लाभकारी है। अगर HEART का कोई पेशेंट है, किसी को डायबिटीज़ बहुत पुराना हो चुका है, जॉइंट पेन लगातार रहता है, नसों में दर्द रहती है, पैरों में सूजन रहती है, दिमाग दोस्तों कमज़ोर है, याददाश्त अच्छी नहीं है और ख़ास करके पुराने MOTAPA से आप ग्रसित हो, PET ki CHARBI, थाइज की चर्बी डिसॉल्व नहीं हो पा रही है, समस्या के समाधान नहीं हो पा रही है, तो दोस्तों इसका एक दो महीना भी इस्तेमाल करके देखो, आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसलिए AYURVEDA में दोस्तों कसूरी मेथी का बहुत सारी फायदे का वर्णन किया गया है। तो दोस्तों ऐसे हजारों टिप्स, मेरी जो किताब है MY HEALTH IN MY HAND, इसमें हजारों ऐसे टिप्स दोस्तों मैं दे रखा हूँ। ACUPRESSURE की पूरी नॉलेज है, पॉइंट सारा फोटो के साथ दिखाया गया है, साथ साथ होम ट्रीटमेंट दोस्तों बताया गया है। इक्यावन से ज़्यादा बीमारी आप घर बैठ के इलाज कर सकते हो, छोटे से लेकर बड़े तक। तो तत्काल उसको ऑनलाइन अमेज़न से मंगाएं, हिंदी अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में दोस्तों अवेलेबल है, तो फ़ायदा उठाइए। साथ साथ वीडियो को भी दोस्तों फॉलो करें, अलग-अलग वीडियो भी हम आपको एजुकेट करने के लिए ला रहे हैं। तो दोस्तों पहला टिप्स आपको दे रहा हूँ, वजन कम करने के लिए कसूरी मेथी का क्या फ़ायदा है। अगर आप दोस्तों MOTAPA से ग्रसित हो, शिकार हो इसके, वजन कम नहीं हो पा रहा है, अलग-अलग एक्सरसाइज करके भी आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो सुबह खाली पेट भीगी हुई कसूरी मेथी का दोस्तों सेवन करिए, आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा ये। इसमें मौजूद फाइबर जल्दी नहीं पचता और आपको भूख कम लगती है। इससे आप कम खाद्य पदार्थ सेवन करते हो और ख़ास करके मीठा जो खाने को इतना मन करता है, खास करके औरतें उनका दोस्तों मीठा खाना कम हो जाएगी या फिर बिल्कुल बंद हो जाएगी। दूसरी बात है दोस्तों, ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिससे आपका वेट भी दोस्तों कम होती है और एलडीएल जो बुरी कोलेस्ट्रॉल कम होने के कारण आपका शरीर मेंटेन रहता है और स्लिम एंड ट्रिम भी आप हो जाते हो। कोलेस्ट्रॉल की समस्या में भी मेथी का उपयोग कारगर साबित हुआ है। इसके अर्क में पाए जाने वाले फ्लेवोनॉइड्स में हाइपोकोलेस्ट्रोलेमिक प्रभाव और एंटीऑक्सीडेंट गुण दोस्तों पाया जाता है, जो एलडीएल यानी खराब कोलेस्ट्रॉल को दोस्तों कम करता है, यानी नॉर्मल स्थिति में रखता है, जिससे कि आपका सेहत अच्छा रहता है, HEART अच्छा रहता है, फालतू फैट जो शरीर में है दोस्तों वो खत्म हो जाती है, जिससे आप सेहतमंद रहते हो और स्लिम एंड ट्रिम दोस्तों ज़िंदगी जीते हो। साथ साथ जो मधुमेह से यानी शुगर से पीड़ित हैं उनके लिए तो दोस्तों ये रामबाण उपाय है। मेथी का नियमित अगर आप सेवन करते हो तो दोस्तों आपका शुगर लेवल काफ़ी हद तक कम होती है और ये फिर नॉर्मल स्थिति में पहुंच जाती है। इसमें मौजूद दोस्तों हाइपोग्लाइसेमिक गुण रक्त में शुगर के लेवल को दोस्तों कम कर देता है। रात में 10 ग्राम मेथी को 40 मिलीलीटर पानी में डालकर रख लें और सुबह इस पानी को ही अगर आप सेवन कर लोगे तो मधुमेह दोस्तों आपकी नियंत्रित हो जाएगी। इसके सिवा आप चाहें तो सुबह सुबह भी इसको उबाल के आप एक कप गुनगुने हालत में भी पी सकते हो। इससे भी आपका दोस्तों शुगर लेवल कम होगी और आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी दोस्तों कम होगा। जो महिलाएं स्तनपान कराती हैं उनको KASURI METHI की चाय अगर सुबह शाम दिया जाएगा तो उनका स्तन में दूध दोस्तों बढ़ेगा और उनको बहुत फायदा होगा। तो जिन माता बहनों को ये सब समस्या है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ साथ सेहतमंद हृदय के लिए KASURI METHI का दोस्तों उपयोग करना चाहिए। मेथी की चाय में कई औषधीय गुण होते हैं जो शरीर में जमा हानिकारक एसिड को बाहर निकाल देते हैं। इसके अलावा इसमें पोटेशियम की मात्रा बहुत सारा पाया जाता है जो उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करके हृदय को स्वस्थ रखता है। इसका सेवन रक्त में मौजूद हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिससे हृदय संबंधित समस्याएं दूर होती है। इसके साथ साथ आंतों की समस्या में भी दोस्तों ये बहुत फायदा देता है। अगर आपको दस्त, खराब पाचन या फिर कब्ज की समस्या है तो मेथी का सेवन दोस्तों आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसमें मौजूद फाइबर न सिर्फ आपके पाचन तंत्र को ठीक करता है बल्कि पेट को साफ कर कब्ज से भी दोस्तों राहत दिलाता है। इसके अलावा संतुलित मात्रा में अगर फाइबर का सेवन जो भी इंसान करता है उसका गैस्ट्राइटिस की समस्या भी दोस्तों ठीक होती है, एसिडिटी भी ठीक होती है। अभी मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा इसका अलग-अलग तरीके से कैसे प्रयोग करोगे। तो अभी सातवां पॉइंट दोस्तों जानते हैं, जिन्हें रक्त की दोस्तों कमी है यानी एनीमिया की समस्या है तो उनके लिए भी दोस्तों बहुत फ़ायदेमंद है, खास करके लेडीज के लिए बहुत काम करेगा। कसूरी मेथी में आयरन की मात्रा दोस्तों बहुत पाई जाती है, जो आपके शरीर में रक्त बढ़ाती है और आपका ऑक्सीजन को भी दोस्तों मेंटेन रख के शरीर का जो अंग होता है वो वहाँ तक पहुँचाने में दोस्तों हेल्प करता है। तो शरीर में आयरन होना दोस्तों जरूरी है और आयरन अगर आपका सही रहा तो आप एनीमिक नहीं होंगे। ये फायदा दोस्तों आपको मेथी से मिल जाएगी। त्वचा के लिए भी दोस्तों फायदेमंद है। मेथी का औषधीय गुणों के कारण इसका उपयोग प्राचीन काल से आयुर्वेदिक में त्वचा के फायदे के लिए दोस्तों किया जाता है। मेथी बीज के पेस्ट के उपयोग से त्वचा संबंधित जो विकार है वो आप ठीक कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर इसको रोजाना पीते हो तो आपका स्किन डिजीज दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाता है। शरीर आपका ग्लो करता है, आपका ब्यूटी निखर के आता है, सूजन जो आपके शरीर में रहता है वो कम हो जाता है, फोड़े फुंसी वगैरह भी दोस्तों मुहासे वगैरह भी बिल्कुल ठीक हो जाता है। दो महीना कम से कम आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसको आप चेहरे में भी दोस्तों लेप के तरह भी पंद्रह मिनट के लिए लगा के रख के साफ भी करोगे कम से कम वीकली तीन बार, तब भी दोस्तों आपको चेहरे के जो दाग धब्बे हैं इससे राहत मिल जाएगी। बालों के लिए कसूरी मेथी का भी दोस्तों बहुत फायदा है। कसूरी मेथी का उपयोग बालों के कई समस्याओं को दोस्तों दूर कर देता है। इसमें पाए जाने वाले प्रोटीन, लेक्टिन और निकोटिन जैसे कई पोषक तत्व बालों को विकास में बहुत हेल्प करता है और मजबूत करता है, घना करता है और काला करता है। इसके अलावा यह बाल के जड़ों को भी दोस्तों मजबूती प्रदान करता है। तो आप इसका भी इस्तेमाल करिए और कैसे दोस्तों इसका प्रयोग करोगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। कसूरी मेथी का चाय जैसे बनाकर आप पी सकते हो और कसूरी मेथी के पत्तों के अर्क को तेल में मिलाकर इसका उपयोग सिर में मालिश करने के लिए कर सकते हो, बाल के लिए खास करके। कसूरी मेथी के पत्तों को गर्म करके कपड़े में लपेटकर इसका उपयोग दर्द और सूजन के स्थानों के लिए आप कर सकते हो, जैसे घुटना, कमर, गर्दन, एंकल वगैरह में अगर किसी को सूजन और दर्द रहता है उसका इस्तेमाल करो। दाल या सब्जी में कसूरी मेथी का तड़का लगाकर खाने का भी स्वाद बढ़ाइए। उसके साथ साथ आपका जो अंदरूनी शक्तियां हैं, जो कमियां हैं, वो भी दोस्तों आप ठीक कर सकते हो। कसूरी मेथी का पाउडर के रूप में भी दोस्तों आप इस्तेमाल कर सकते हो, खास करके पराठे वगैरह में आप इसका डाल के इस्तेमाल करें एक एक चम्मच, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। कसूरी मेथी के अर्क को शैम्पू में मिलाकर बाल में अगर इस्तेमाल करोगे तो दोस्तों इससे आपका बाल मुलायम रहेगा और चमकदार रहेगा। तो अलग-अलग तरीके से आप कसूरी मेथी का इस्तेमाल कर सकते हो। मगर एक चीज़ याद रखें, जिन लोगों का शुगर कम है यानी थोड़े में कम हो जाती है, वो लोग कसूरी मेथी का इस्तेमाल ना करें।
जिससे कि उनका शुगर लेवल ज़्यादा कम ना हो जाए। गर्भवती महिलाएं ना इस्तेमाल करें। मेथी में बहुत ज़्यादा फाइबर पाया जाता है, इसलिए इसको ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो दस्त का कारण भी दोस्तों बन सकता है। अस्थमा जिन्हें है वो इसका सेवन ना करें, उनके लिए भी दोस्तों ये हानिकारक है। इसके साथ साथ दोस्तों लगातार हम हर चीज़ को अगर प्रयोग करते हैं कम से कम महीना दो महीना, तभी दोस्तों बढ़िया रिजल्ट आता है। मैं वही आपको कहना चाहूँगा कि आपको अलग-अलग वीडियो में बना के दे रहा हूँ, मगर आप अपने सुविधा के अनुसार अपने ज़रूरत के मुताबिक उसका इस्तेमाल करें और किताब ज़रूर रखें जो एक हेल्थ डिक्शनरी की तरह आपको हेल्प करे। और ACUPRESSURE खास करके पूरा नॉलेज एकदम पॉइंट के साथ जो है वो दोस्तों हर एक इंसान को हेल्प कर रहा है और आपको भी हेल्प करेगा। उम्मीद करता हूँ कोई भी बीमारी से आप पीड़ित हो, आप अपने आप को वीडियो और किताब के सहारे कोशिश करें घर बैठ के उसका इस्तेमाल करके इस बीमारी से निकलने के लिए बिना दवाई के। नहीं हो पाता है व्हाट्सएप भी कर सकते हो, उसका जवाब मैं दूंगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा समस्या है तो एक या दो दिन के लिए आप यहाँ नोएडा आ भी सकते हो। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, नई बातों के साथ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।